जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं कि छत्तीसगढ़ में जो है बत्तीस सौ दस पदों पर जो है बहुत बड़ी भर्ती है। बत्तीस सौ दस पदों पर जो है ग्राम पंचायत में जो है आपका भर्ती होना है और साथ ही आपका ग्यारह सौ चौबीस पदों पर जो है श्रम विभाग में जो है भर्ती होगा। और वहीं बात करेंगे इसके लिए जो है शैक्षणिक योग्यता क्या है, आयु सीमा क्या है, सिलेबस जो है कैसे होगा, चयन प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा, वेतन आपको कितना मिलेगा, एग्ज़ाम पैटर्न जो है कैसे होगा और आपको एग्ज़ाम की तैयारी जो है कैसे करना है, आपको कौन से बुक से कौन से पुस्तक से आपको पढ़ाई करना है और आवेदन आपको कब से करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट जो है कब है, सभी जानकारी जो है इस वीडियो में आप सभी को मिलेगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए, जिससे आप लोगों को सभी जानकारी जो है अच्छे से मिल सके, क्योंकि इतने बड़े पदों पर जो है भर्ती बहुत ही कम निकलता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना, जिससे आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बताता हूँ ग्राम पंचायत भर्ती के लिए। तो ग्राम पंचायत भर्ती के लिए जो दो हज़ार बाईस में आपका स्टार्ट होगा, तो बत्तीस सौ दस पदों पर जो है आपका भर्ती होना है, जिसमें भृत्य दफ्तरी के लिए जो है वेतन इसकी बात करें तो पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये आपको हर महीने मिलेगा। योग्यता की बात करें तो आपका जो है पाँचवीं पास होना चाहिए और उत्तीर्ण आपका बोर्ड से होना चाहिए। और इसके लिए टर्म एंड कंडीशन है कि जिसने विवाह के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु में विवाह कर लिया है वह नियुक्ति के पात्र जो है नहीं होगा। और इंटरव्यू के आपको जो है पंद्रह अंक दिया जाएगा, जिसे साक्षात्कार बोलते हैं, उसका पंद्रह अंक आपको दिया जाएगा। पाँचवीं कक्षा से उच्चतम शैक्षणिक योग्यता पर शीर्ष अंक नहीं दिया जाएगा, यानी कि आपने पाँचवीं में बोर्ड से पास किया और उसके बाद दसवीं बारहवीं और इसका आप हमें बेनिफिट मिलेगा ये सोचेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। सिलेक्शन की बात करें तो आपका साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर ही मेरिट सूची जो है जारी होगा। सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम होगा, इंटरव्यू होगा, उसके आधार पर जो है मेरिट सूची जारी होगा और सबसे अधिकतम अंक प्राप्त करने वाले स्टूडेंट को जो है उनका जो है सिलेक्शन होगा। और अधिक जानकारी के लिए जो है आप W W dot H T T P colon double slash district आप जो है कोरिया साइट पर जो है आप जाकर देख सकते हैं। तो बहुत बड़ी भर्ती निकला है, आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। वहीं दूसरे जॉब की बात करें तो श्रम रोजगार विभाग में भर्ती है और ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है। और पोस्ट नेम की बात करें तो आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर का पोस्ट है। vacancy की बात करें तो आपका ग्यारह सौ चौबीस पोस्ट हैं। एज लिमिट इक्कीस से पैंतीस साल है। सैलरी आपको जो है पंद्रह से पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो आपका कोई भी एप्लीकेशन शुल्क जो है देख देना नहीं पड़ेगा। और क्वालिफिकेशन शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आपका किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपका स्नातक की डिग्री जो है कंप्लीट होना चाहिए। आप किसी भी सब्जेक्ट वाले हो, B A, B S C, B com, B S C agriculture, आप कोई भी हो आपका जो है ग्रेजुएशन बस कंप्लीट होना चाहिए। और आवेदन की बात करें कि आपको आवेदन जो है कब से करना है, तो आवेदन जो है तेरह से स्टार्ट हो गए है, तेरह दिसंबर से। और आवेदन करने की लास्ट डेट की बात करें तो आपका इकतीस दिसंबर है। बात करें कि हु कैन अप्लाई, तो ऑल स्टेट यानी कि इंडिया के जितने भी स्टेट हैं सभी स्टेट के स्टूडेंट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दोनों जॉब जो है बहुत बड़ी भर्ती निकले जिसमें आप जो है अप्लाई कर सकते हैं और अपना जॉब जो है सिक्योर कर सकते हैं। और अब मैं आगे आपको बताता हूँ कि आपको जो है कौन से पुस्तक आपको ख़रीदना चाहिए और आपको तैयारी करना चाहिए। आ, तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूँ, आपको जो है करंट अफेयर्स की नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ होती है वो होता है करंट अफेयर्स। आपको जो है करंट अफेयर्स की नॉलेज होनी चाहिए कि वर्तमान में भी कब कौन से खिलाड़ी ने कौन सा गोल्ड जीता, सिल्वर जीता, कब कौन किस क्रिकेटर ने जो है कब मैच जीता। और India and world current affairs, अपने स्टेट के भी आपको करंट अफेयर्स के नॉलेज होना चाहिए। India and world current affairs के बारे में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। और वही बात करें संविधान के लिए, तो संविधान को भी आप अच्छे से पढ़िए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जनरल स्टडीज, जनरल साइंस से भी आपका क्वेश्चन आता है और आपका इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आता है, हिंदी से आता है, इंग्लिश से आता है। हिंदी का आप अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि हिंदी में आपका स्वर, व्यंजन, वर्तनी, संज्ञा, समास, अशुद्ध, शुद्ध शब्द और इंग्लिश में आपका tense, voice, narration, conjunction, preposition, determiner, article और क्वेश्चन टैग, ये सभी जो है ग्रामर आते हैं। तो ग्रामर को भी आप अच्छे से तैयारी कीजिए। और कंप्यूटर के लिए जो है आप परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय ये ले सकते हैं। और रीजनिंग के लिए आप जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ अंक गणित जो है आप ले सकते हैं, जिससे आपको मैथ्स में मैथ्स को समझने में बहुत आसानी होगा, क्योंकि मैथ्स को आप जो है आज सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो आप मैथ्स के बारे में यदि कुछ नहीं जानते तो आप जो है doctor R S Agarwal sir का आप जो है वस्तुनिष्ठ अंक गणित ले सकते हैं। तो आपको जो है तैयारी बहुत अच्छे से करना है और आपको डेली पढ़ाई करना है और आपको करीबन पाँच से छः घंटे की पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक दो घंटे की पढ़ाई से आप जो है एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाएंगे। आपको पाँच से छः घंटे की पढ़ाई करना पड़ेगा। तो डेली बेस पर आप जो है पढ़ाई की जो जो पढ़ाई कर रहे हैं उसे आप जो है रिवीजन ज़रूर करें, क्योंकि आप पढ़ाई तो कर रहे हैं लेकिन जब आप रिवीजन नहीं करेंगे तो उन चीज़ों को आप फिर से भूल जाएंगे, फिर से उनको याद करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप डेली जो है याद कीजिए, फिर उसके बाद रिवीजन कीजिए। छः घंटे की, पाँच से छः घंटे की डेली आप जो है पढ़ाई कीजिए और अपना एक टाइम शेड्यूल बना लीजिए, क्योंकि मुझे इस टाइम से इस टाइम तक जो है पढ़ाई करना है। तो आप निश्चित तौर पर एग्ज़ाम को क्वालिफाई और क्रैक जो है कर पाएंगे। तो जैसे जैसे कुछ भी जॉब वैकेंसीज के अपडेट आता है मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूंगा। तो प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आप में से स्टूडेंट का कोई भी अगर सवाल हो, कोई भी कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे comment बॉक्स पर पूछ सकते हैं और अपना सवाल मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैं आप सभी के comment का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो आप जितने भी स्टूडेंट हैं वो सभी स्टूडेंट जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने में लग जाए और जो फॉर्म फिल नहीं किए हैं वो सभी स्टूडेंट जो है इसमें फॉर्म फिल कर लीजिए और जो है एग्ज़ाम की तैयारी करिए। और जब आप एग्ज़ाम की तैयारी कर अभी से स्टार्ट कर देंगे तो कोई भी एग्ज़ाम जब कोई भी vacancy जब आएगा तो आपको घबराने की, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगा, क्योंकि आपका एग्ज़ाम की तैयारी जो है पहले से हो जाएगा। तो आप जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए और कोई भी vacancy आता है तो उसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि आप जब जब जॉब vacancies में अप्लाई करते जाएंगे आपका एक्सपीरियंस जो है बढ़ता जाएगा और आप जो है एग्ज़ाम में को बेटर जो है समझ पाओगे, सभी एग्ज़ाम को और उसके पैटर्न को आप जो है अच्छे से समझ पाओगे। तो सिलेबस की बात करें एग्ज़ाम पैटर्न के तो आपका current affairs, Indian world current affairs, Hindi English से क्वेश्चन जो है आते ही हैं। तो इन सब के बारे में जो है आप अच्छे से नॉलेज रखिए और इनको जो है आप अच्छे से तैयारी कीजिए, तो आप जो है एग्ज़ाम को और सभी चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे और एग्ज़ाम को जो है आप जो है क्वालिफाई ज़रूर कर पाएंगे। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों तक शेयर करें, ताकि उन्हें भी जॉब vacancies के नॉलेज और जानकारी जो है मिल सके और वो भी इसमें आवेदन कर सके। तो प्लीज़ अपना सपोर्ट बना रखिए और जब भी कोई जॉब vacancies निकलता है तो मैं आप सभी को अपडेट तो देता ही रहूँगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दो और अपना comment ज़रूर बताइए कि आप जो है क्या आप पूछना चाहते हैं और आपका कोई भी सवाल हो तो आप नीचे comment कर सकते हैं। आप सभी का comment का मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो प्लीज़ अपना सपोर्ट ज़रूर बना रखिए और आप जो भी मुझसे पूछना चाहते हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो थैंक यू.